पर्यटन नगरी मनाली व इसके आसपास के क्षेत्रों में तीसरे दिन भी बर्फबारी का दौर जारी है। घाटी में लगातार हो रही बर्फबारी से पूरा क्षेत्र शीतलहर की चपेट में आ गया है। बर्फबारी से अब सड़कों पर वाहन चलाना भी खतरनाक साबित हो रहा है।
मनाली के सोलंगनाला, कोठी पलचान सहित आसपास के क्षेत्रों में पिछले तीन दिनों से जमकर हो रही बर्फबारी से समूची घाटी ने बर्फ की सफेद चादर ओढ़ ली है। वहीं ठंड भी अपना कहर जमकर बरसा रही है। घाटी में वीरवार को तीसरे दिन भी हो रही बर्फबारी से अब सड़कों पर वाहन चलाना खतरनाक हो गया है। लगातार हो रही बर्फबारी से सड़कों पर भी बर्फ की परत जमने लगी है। ऐसे में अब वाहनों के फिसलने का खतरा अधिक बढ़ गया है। वहीं मनाली घूमने आने वाले पर्यटक मनाली में हो रही बर्फबारी का जमकर लुत्फ उठा रहे हैं। मनाली घूमने आए पर्यटकों का कहना है कि उन्हें मनाली आकर काफी अच्छा लग रहा है और वे पहली बार बर्फबारी होते हुए देख रहे हैं। पर्यटकों का कहना है कि मनाली पहुंचकर ऐसा लग रहा है कि मानो स्वर्ग पहुँच गए हैं। सिटी चैनल के लिए मनाली से Shiv Ram Rana की रिपोर्ट।